स्क्रीन पे आप जीएसटी पोर्टल देख रहे हैं और जीएसटी पोर्टल पे एक एडवाइजरी जारी किया गया और ये एडवाइजरी जो है वो GSTR 3B से रिलेटेड है। इसमें क्या कहा गया है इसका हम डिस्कस करते हैं। मैं हूं Ram Prakash Gautam. आपको पता होगा कि GSTR 3B से रिलेटेड एक नोटिफिकेशन नंबर चौदह बटा दो हजार बाईस पाँच जुलाई दो हजार बाईस को नोटिफाइड किया गया था, जिसमें GSTR 3B में जो हम टेबल नंबर फोर शो करते हैं आईटीसी से रिलेटेड, करेक्ट आईटीसी हमें कैसे बेल करना है, रिवर्सल का और इनएलिजिबल आईटीसी को जो हम जीएसटीआर फोर में शो करते हैं उसका सही तरीका इन्होंने बताया था, चेंज किया था कि अब से हमें किस तरह से शो करना है। तो इसके नोटिफिकेशन जो आया वो अभी पोर्टल पे चेंज नहीं हो पाया। वही ये कह रहे हैं कि अभी तो आप पुराने तरीके से कर लो जैसे आप ले रहे हो, और बहुत जल्दी हम इसको पोर्टल पे GST portal and will be available shortly, ये बहुत जल्दी पोर्टल पे अवेलेबल हो जाएगा और फिर आप यूज कर सकते हो। तब तक आप, जब तक ये चेंज इंप्लीमेंट नहीं होता है तब तक आपको as per the current practice, आप जैसे करंट प्रैक्टिस में ले रहे हो उसी तरह से लेते रहिए और जो ही ये अवेलेबल होगा आपको फिर से एडवाइजरी जारी किया जाएगा, बताया जाएगा।